School. PIAGET, VYGOTSKI और कोहलबर्ग, ये तीन मनोवैज्ञानिक CTET के एग्जाम में इतने क्वेश्चंस आपको दे के जाते हैं जिनकी कोई हद नहीं है। आप पाँच साल के पीछे प्रीवियस ईयर उठा के देख लीजिए, इन तीनों मनोवैज्ञानिकों के क्वेश्चन से आपका क्वेश्चन पेपर भरा हुआ मिलेगा, खास करके सीडीपी का सेक्शन आपको। तो आज की इस वीडियो में मैं क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 20 तक आपसे डिस्कस करूंगा, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। 11 से 20 क्वेश्चन तक एक एक क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो नोट्स बनाते हुए चलेंगे। PIAGET के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं? तो देखिए, ये भी एक टेट एग्जाम में पूछा गया था, चंडीगढ़ के टेट में 2011 में। आपको जितने भी आपको यहाँ पर क्वेश्चन मिलेंगे सारे पिछले टेट एग्जाम्स के ही मिलने वाले हैं। तो देखिए, PIAGET की जो संज्ञानात्मक जो अवस्थाएं हैं बाल विकास की, वो चार अवस्थाएं हैं। पहली होती है इंद्रियगामक, दूसरी होती है कौन सी आपकी, दूसरी होती है आपकी पूर्व संक्रियात्मक, उसके बाद होती है आपकी मूर्त, और उसके बाद अमूर्त, या जिसको फॉर्मल भी बोलते हैं, फॉर्मल ऑपरेशनल, ठीक है, औपचारिक संक्रियात्मक भी बोलते हैं उसको। तो चार अवस्थाएं होती है टोटल। अगला क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग विकास के क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं। देखिए, विकास के तीन क्षेत्र होते हैं आपके। पहला होता है आपका कॉग्निटिव डेवलपमेंट, दूसरा होता है आपका साइकोमोटर डेवलपमेंट, और तीसरा होता है आपका इफेक्टिव डेवलपमेंट। सबसे इंपॉर्टेंट इफेक्टिव डेवलपमेंट होता है भावात्मक विकास, जिसके साथ जो है आपके लॉरेंस कोहलबर्ग जुड़े हुए हैं। और भावात्मक विकास के अंदर जो नैतिक विकास है दोस्तों, वो उन्होंने बताया था। देखिए, लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास का जो सिद्धांत था दोस्तों, आंसर इसका सी आएगा, इफेक्टिव डोमेन में नैतिक विकास के साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि बच्चे का जो नैतिक विकास है वो बच्चे के कौन से डोमेन में आता है, बच्चे के इफेक्टिव डोमेन में आता है। और लॉरेंस कोहलबर्ग का जो नैतिक विकास का सिद्धांत था उसकी छह अवस्थाएं हैं आपकी, तीन उसके लेवल हैं। और मैंने छह की छह अवस्थाओं को याद करने की ट्रिक की वीडियो आप लोगों के लिए कल ही जो है अपलोड की थी, तो वो भी देख लीजिएगा। तो आंसर यहाँ पर कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, नैतिक। अगला है, कौन सा सीखना स्थायी होता है, यानी कि कौन किस तरीके से अगर आप लर्निंग करेंगे तो वो परमानेंट रहेगा। अब देखिए, क्वेश्चंस का लेवल ऐसा ही होगा, टफ भी होंगे, मीडियम भी होंगे। आप लोग पढ़ाई करते हैं, डेली पढ़ाई के टच में, इसलिए आपको इजी लग रहे होंगे। तो अपना ट्रैक रखते रहे, नीचे कमेंट जरूर कर देना कितने नंबर आए आपके। रट कर, सुनकर, समझकर, देखकर, बताइए। अब इसमें लर्निंग बाय डूइंग का ऑप्शन आपको नहीं दे रखा है, लेकिन ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन बना दिया है। तो बताइए, रट कर तो होगा नहीं, रोट लर्निंग से सीखना तो सबसे बेकार होता है, आप भूल जाएंगे। एक तो होता है सुनकर, एक होता है समझकर और देखकर। बताइए इसका आंसर कौन सा होगा। देखिए, आपने एक चीज़ पर गौर किया, यहाँ पर आपने देखा कि जब आप समझ रहे होंगे तो आप देख भी रहे होंगे और सुन भी रहे होंगे। यहाँ पर सुनकर तो सिर्फ आप एक इंद्रिय जो है ज्ञान ले रहे हो, यानी कि सिर्फ एक सेंस का प्रयोग कर रहे हो, देखने पर भी एक सेंस का प्रयोग कर रहे हो, लेकिन समझने में आप देखते भी हैं सुनते भी हैं, तो आप एक से ज़्यादा सेंसेस का प्रयोग करते हैं, तो मल्टी सेंसरी जो लर्निंग होती है दैट इज मोर परमानेंट। तो आंसर आएगा सी, समझकर। नेक्स्ट है piaget का बौद्धिक विकास कितने चरणों में संपन्न होता है। देखिए piaget ने जो मेंटल डेवलपमेंट की बात की थी, जो ये फोर्टीन्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है, ये छोटी बहन है पहले क्वेश्चन की, इसमें मैंने आपको चार अवस्थाएं समझाई थी, तो इसका आंसर भी आएगा चार अवस्थाएं, क्योंकि जीन piaget ने बताया कोई भी बच्चा, ठीक है, अपना मेंटल डेवलपमेंट करेगा एक एक स्टेज में आगे बढ़कर। सबसे पहले चरण में वो अपनी सेंसेस का प्रयोग करता है, ये भी आप याद रखें। piaget के संज्ञानात्मक विकास का पहला चरण कौन सा है? अब देखिए मैंने चार चरण आपको बताए थे। सबसे पहला चरण होता है संवेदीगामक, सेंसरी मोटर। उसके बाद होता है दूसरा पूर्व संप्रत्यात्मक या संक्रियात्मक भी बोल सकते हैं, प्री कंसेप्चुअल स्टेज। उसके बाद होता है तीसरा मूर्त संक्रिया स्तर यानी कि कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, और फोर्थ होता है औपचारिक संक्रियात्मक स्तर, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। एक एक करके बच्चा इसमें जो है आगे अपने मेंटल डेवलपमेंट को करता जाता है। सबसे पहले स्टेज होगी आपकी ऑप्शन नंबर सी, संवेदीगामक। इसमें बच्चा क्या करता है, अपने सेंसेस के प्रयोग से ही ज्ञान का निर्माण करता है, लर्निंग करता है, और लर्निंग करने की सबसे फास्ट गति भी इसी स्टेज में होती है। अगर कभी क्वेश्चन पूछे कि piaget के संज्ञानात्मक विकास में कौन से चरण में सीखने की गति बच्चे की सबसे तेज होती है, सबसे फास्ट होती है, then your answer will be the same, sensory motor stage, यानी कि संवेदीगामक अवस्था, जो कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, औपचारिक संक्रियात्मक स्तर की अवधि क्या होती है? अब देखिए यह है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। मैंने बताई थी piaget की जो फोर्थ स्टेज होती है दोस्तों, वो होती है औपचारिक संक्रियात्मक स्तर, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। तो आपसे पूछा गया है कि piaget की जो फोर्थ स्टेज है उसका टाइम पीरियड क्या है, तो दोस्तों वो होती है 11 वर्ष से आगे, जब बच्चा 11 वर्ष से बड़ा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, piaget ने 7 से 11 वर्ष संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था को कहा है? अब देखिए इसके टाइम पीरियड से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आ गया। अगर एग्जाम में यह क्वेश्चन आए कि piaget ने 7 से 11 का जो टाइम पीरियड है वो कौन सी अवस्था को डेडिकेट किया है, तो आपका आंसर आएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। यहां पर आपने देखी होगी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जिसे कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहा गया है। यह तीसरी अवस्था होती है, यानी कि चौथी अवस्था ग्यारह वर्ष से आगे, और जो तीसरी अवस्था होगी वो सात से ग्यारह, जो दूसरी होगी वो कौन सी होगी, वो होगी आपकी कौन सी अवस्था है दूसरी, दूसरी है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो यहां पर सात से ग्यारह की कौन सी होगी आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ऑप्शन नंबर सी ही यहां पर कौन क्या होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है जीन piaget के संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में बच्चे आंख, कान एवं नाक से सोचते हैं? तो देखिए इसका मतलब हुआ कि जीन piaget की कौन सी ऐसी अवस्था थी जिसमें बच्चे अपने सेंसेस के प्रयोग से अपना मेंटल डेवलपमेंट करते हैं, अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं, अपने कॉग्निटिव डोमेन को ट्रेन करते हैं। आप कोई भी चीज़ समझ सकते हैं। मैंने तीन चार ऑप्शन बता दिए एक चीज़ के कि क्या बोलते हैं इसको। तो अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि जो सबसे पहली अवस्था होगी जीन PIAGET की, उसमें ही बच्चा क्या करेगा, अपने सेंसेस का प्रयोग करके ज़्यादा से ज़्यादा सीखेगा। तो ये जो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, संवेदी प्रेरक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक और अमूर्त संक्रियात्मक, यानी कि ये पहली स्टेज, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी। तो कौन सी स्टेज में मैंने आपको बताया था? मैंने आपको बताया था पहली स्टेज में, जब बच्चा अपने सेंसेस का प्रयोग करते हुए सीखेगा, अपने ज्ञानेंद्रियों से ही क्या करेगा, किसी चीज़ को देखकर, किसी चीज़ को पकड़ कर, किसी चीज़ को सूंघ कर, टेस्ट करके, ये सारी चीज़ें। तो आंसर होगा पहला, संवेदी प्रेरक अवस्था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन गलत है, यानी कि आपको गलत जो कथन है उसकी पहचान करनी है। जिन बालकों का औपचारिक संक्रियात्मक स्तर ऊंचा होता है उनका शिक्षण स्तर भी ऊंचा होता है, बिल्कुल ठीक है, यानी कि जितने बच्चों की मेंटल एबिलिटीज जितनी हाई होगी उतना ज़्यादा बच्चों का शिक्षण स्तर भी ऊंचा होगा। जैसे कि आपको पता है कि औपचारिक संक्रियात्मक स्तर क्या है, मेंटल डेवलपमेंट की हाईएस्ट आपकी जो है स्टेज है, तो उस पर जो बच्चों का चिंतन होता है वो सदैव ऊंचा रहता है और उनके शिक्षण का स्तर भी ऊंचा रहेगा, तो ये तो बिल्कुल ठीक है। दूसरा है, बालक अपने पर्यावरण के साथ अनुकूलन करने के लिए अनेक नियमों को सीख लेता है। देखिए PIAGET बोलते थे कि जब भी कोई बच्चा समाज में रहता है तो वो समाज के अनुसार अनुकूलन कर लेता है, समाज को समाज के अनुसार क्या कर लेता है, अनुकूलन कर लेता है, एडजस्ट करता रहता है, अपनी स्कीमा में चेंज करता रहता है। तो एडेप्टेशन किसका देन है, एडेप्टेशन का जो वो प्रोसेस है ये बताया जीन PIAGET ने। तो बालक अपने एनवायरनमेंट के साथ अनुकूलन करने के लिए अनेक नियमों को सीख लेता है, बिल्कुल ठीक। संज्ञानात्मक विकास का तात्पर्य बच्चों के सीखने से है, बिल्कुल ठीक है, बच्चे सीखेंगे, उनका कॉग्निटिव जो डोमेन होगा वो ट्रेन होगा, तो ऑप्शन नंबर सी भी ठीक है। PIAGET ने संज्ञानात्मक विकास को पांच भागों में विभाजित किया, यह बिल्कुल गलत है, क्योंकि जीन PIAGET ने कितने भागों में विभाजित किया था संज्ञानात्मक विकास को, चार भागों में। नेक्स्ट है, प्रायत्ता नैतिकता की अवस्था किसे बोलते हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। देखिए ये होती है आपकी चार से सात वर्ष, आपने यहाँ पर देखा होगा प्रायत नैतिकता की जो अवस्था होगी वो चार से सात वर्ष की अवधि को बोला जाता है। आपसे पूछा जाएगा कि प्रायत नैतिकता की अवधि कौन सी होती है, तो आंसर आप देंगे चार से सात साल, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि बच्चे की जो मोरालिटी होती है वो दूसरे के हाथ में होती है, दूसरा उसकी नैतिकता नैतिकता को कंट्रोल करता है, बच्चे के अंदर से नैतिक भावनाएं इस वक्त तक नहीं जागृत होती। तो दोस्तों ये दस क्वेश्चन थे आपके, क्वेश्चन नंबर ग्यारह से क्वेश्चन नंबर बीस मैंने डिस्कस किया आपसे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस से क्वेश्चन नंबर तीस तक की वीडियो बहुत जल्दी आएगी। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों तक शेयर करना है, और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए दोस्तों हमारा हौसला बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने दोस्तों तक शेयर करके वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है।